दो बच के basement हो रहा है Guys one thing I would like to share यहां पर Infosys का यह चार्ट है और Infosys ने हमें इतना जादा patience चेक करी आज यह है support हमने यहां पर shot कर रहा है पंदरा मिनट से यह candle पंदरा मिनट में यह candle पंदरा मिनट में यह candle फिर पंदरा मिन में यह candle अब यह rate बंद रही है We are waiting कि यह breakdown हो जाए breakout हो जाए यह एक बजे से लेके एक घंटे से एक range में है यह market Good afternoon guys, market close हो गया I mean 5 minutes में close होने वाला है 3.23 time हो गया date है 9th October और आज का जो day था वो I'll tell you काफी जादा patience testing वाला था because at a time यहाँ पर हमने short कर रहा था और हम यह 15 minutes का time frame है हम wait कर रहे थे breakdown का जो हमने यहाँ से हमारा breakdown था यह यहाँ पर wait करके इसने फिर एक 15 minutes में green candle बने फिर एक rate candle बने फिर green candle बने फिर इसने breakdown किया लेकिन हम थे option buyer आज के market में और काफी जादा time decay हो गया था breakdown करने के बाद इसने एक bullish candle बनाए और at this point I was sure कि अब either यह stop loss hunting के लिए रहे है या फिर यहां से market reverse हो रही है या फिर यहां पर sellers का stop loss है हंट कर लिया होनोंने तो यह breakdown में को लगा fake breakdown है और यहां से market ऊपर जाए बट I was still in my positions मेंने still positions अपनी hold करके रखी थी और and after this last candle जो तीन बजे की जो candle थी usually होता है कि तीन बजे वाले candle में momentum फ़ड़ा होता है either bullish side और bearish side तो इस candle ने जो breakdown कर रहा उसमें हमने almost target तो नहीं बट one is to one पर हमने आज बुक कर रहा हमारा risk to reward और as now you can see कि अब यह फिर से green candle बनके यहीं पर somewhere around यहीं पर कहीं पर market close होगा तो हमने जो one is to one पर जो हमारा बुक किया profit यहां पर somewhere although हमें बुक नहीं करना चाहिए था target हम यहां पर wait करने चाहिए थे हमारे target तक का but still काफी ज़्यादा patience test हो चुकी थी इस market में और psychology हमने बिलकुल मिगड़ने नहीं दिए यहां पर हमने काफी ज़्यादा discipline के साथ काम किया है अगर यह अगर थोड़ा भी कोई impatient trader है वह यहां पर बिलकुल loss कर सकता है यहां पर multiple entries लेके तो आज की जो position है उसमें around जो total है इसमें 1 SL हीट हुआ है हमारा rest you know 1 is to 1 जो है profit so yeah overall it was a good day see you tomorrow झाल झाल